नमस्कार साथियों, स्वागत है अपने YouTube channel study help Hindi में। फ्रेंड्स, यदि आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जैसे कि group d हो गया, NTPC, UP police, UP triple S C Lekhpal या फिर किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगी। इसमें हम लोगों ने 25 जीके जीएस या फिर Static GK के महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस किया है, तो आप सभी इस वीडियो को पूरे लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए यहाँ पर पहला प्रश्न दिया हुआ है, होप क्या है? होप क्या है? इसमें देखिए ऑप्शन दिया है कि संयुक्त अरब अमीरात का मंगल मिशन, यूरोप का एलजीबीटीक्यू समूह है, या फिर विकलांग का एनजीओ, आदिवासी शिक्षा का केंद्र है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला वाला सही इसका उत्तर हो जाएगा, संयुक्त अरब अमीरात यूएई का मंगल मिशन का नाम है होप। नेक्स्ट प्रश्न देखिए यहाँ पर, भारत में सबसे ज़्यादा ताप विद्युत उत्पन्न करने वाला राज्य कौन सा है? देखिए यहाँ पर ऑप्शन दिया है तमिलनाडु, बिहार, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़। इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, तीसरा वाला सही उत्तर होगा इसका, महाराष्ट्र। भारत में सबसे ज़्यादा ताप विद्युत उत्पन्न करने वाला राज्य महाराष्ट्र है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, भारत की सिलिकॉन वैली स्थित है। तो यहाँ पर ऑप्शन दिया है देहरादून में, हैदराबाद में, बेंगलुरु में या फिर श्रीनगर में। तो भारत की सिलिकॉन वैली सिलिकॉन वैली बेंगलुरु में स्थित है। कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु को ही भारत का सिलिकॉन वैली कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर, भिलाई इस्पात संयंत्र किसकी मदद से स्थापित किया गया है? देखिए यहाँ पर ऑप्शन दिया है यूके, रूस, यूएसए या फिर जर्मनी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, रूस। भिलाई इस्पात संयंत्र रूस की मदद से स्थापित किया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत में स्वतंत्रता के पश्चात प्रथम मंत्रिमंडल का कानून मंत्री कौन था? इसमें देखिए ऑप्शन दिया है के एम मुंशी, भीमराव अंबेडकर, बलदेव सिंह और एस पी मुखर्जी। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, भीमराव अंबेडकर। भारत में स्वतंत्रता के पश्चात प्रथम मंत्रिमंडल कानून मंत्री बी आर अंबेडकर या फिर भीमराव अंबेडकर जी थे। नेक्स्ट प्रश्न है, लौंग की खेती होती है, तो इनमें से कहाँ पर लौंग की खेती होती है? देखिए पहला ऑप्शन कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल या फिर उत्तर प्रदेश। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, केरल। लौंग की खेती केरल में होती है। नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पर, ऑस्ट्रेलिया की सबसे महत्वपूर्ण खाद्य फसल क्या है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हैं। देखिए मक्का, जौ, गेहूं और चावल। तो इन चारों में से सबसे ज़्यादा ऑस्ट्रेलिया की ऑस्ट्रेलिया की सबसे महत्वपूर्ण खाद्य फसल क्या है? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, गेहूं। ऑस्ट्रेलिया की सबसे महत्वपूर्ण खाद्य फसल गेहूं है।
नेक्स्ट प्रश्न है, पंद्रहवें वित्त आयोग की संस्तुतियाँ किस अवधि के लिए प्रभावी होंगी? तो जो पंद्रहवां वित्त आयोग है उसकी अवधि कब से कब तक है? देखिए फ्रेंड्स, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, 2020 से 2025 तक इसकी अवधि है और पंद्रहवें वित्त आयोग एन के सिंह हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, पारा थर्मामीटर के कार्य करने का सिद्धांत क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, गर्म करने पर पदार्थ का विस्तार होता है, यही इसका आंसर हो जाएगा। पर्वत एवं पहाड़ के बीच की भूमि को क्या कहते हैं? देखिए यहाँ पर दिया है घाटी, वेल्ड, जंगल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो पर्वत एवं पहाड़ के बीच की भूमि को घाटी कहते हैं। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक इसका सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा देश संसार में यूरेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक है? यहाँ पर देखिए ऑप्शन दिया है कजाकिस्तान, दक्षिण अफ्रीका, नामीबिया और यूएसए। तो संसार में सबसे ज़्यादा यूरेनियम का उत्पादक कजाकिस्तान के द्वारा किया जाता है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, कजाकिस्तान। नेक्स्ट प्रश्न है, विश्व में कॉफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा है? तो इनमें से कौन सा देश विश्व में सबसे ज़्यादा कॉफ़ी का उत्पादक करता है? देखिए यहाँ पर आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, ब्राज़ील। ब्राज़ील के द्वारा कॉफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक किया जाता है, सबसे ज़्यादा उत्पादक किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन निम्नलिखित में से कौन भारत नहीं आया? तो देखिए यहाँ चार ऑप्शन दिया, Megasthenes, Columbus, Vasco da Gama और फाह्यान। तो इन चारों में से भारत कौन नहीं आया था? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, कोलंबस। कोलंबस जो है कि भारत नहीं आया था, इसने जो है कि अमेरिका की खोज की थी। नेक्स्ट प्रश्न है, गायत्री मंत्र का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? ऑप्शन दिया है ऋग्वेद में, अथर्ववेद में, उपनिषद में या फिर पुराणों में। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर एक, ऋग्वेद में। गायत्री मंत्र का सर्वप्रथम उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रसिद्ध हवा महल राजस्थान के किस शहर में स्थित है? देखिए यहाँ पर उड़ीसा दिया है तो उड़ीसा राज्य है, जयपुर, महाराष्ट्र, अहमदनगर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दो, जयपुर में। प्रसिद्ध हवा महल जो कि राजस्थान के जयपुर में स्थित है। भारतीय गणराज्य में एक केंद्र शासित प्रदेश के प्रशासनिक प्रमुख को क्या कहा जाता है? तो जो केंद्र शासित प्रदेश हैं उसमें प्रशासनिक प्रमुख को क्या कहा जाता है? ऑप्शन दिया है उपराज्यपाल, राष्ट्रपति, राज्यपाल या फिर प्रधानमंत्री। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, उपराज्यपाल कहा जाता है।
नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर, अमुक्त माल्यद का लेखन किसने किया था? यहाँ पर ऑप्शन दिया है कृष्णदेव राय, ब्रह्मदेव राय, बुक्का राय या फिर हरिहर राय। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, कृष्णदेव राय। अमुक्त माल्याद का लेखन कृष्णदेव राय ने किया था। नेक्स्ट प्रश्न देखिए यहाँ पर, भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी का नाम बताइए। यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन दिए हैं, mount K2, mount Everest, Kanchenjunga और धौलागिरी। तो भारत में पूर्णतः भारत में स्थित हिमालय की सबसे ऊंची चोटी का नाम माउंट कंचनजंगा है, जो कि सिक्किम में स्थित है। और भारत और जो पी ए को पी ओ के वाला एरिया है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, वहाँ पर माउंट केटू है। तो पूर्णतया भारत में स्थित सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट, माउंट कंचनजंगा इसका सही उत्तर हो जाएगा, जो कि सिक्किम में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए यहाँ पर, इस्लाम धर्म के पैगंबर मोहम्मद साहब का जन्म किस स्थान पर हुआ था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, मक्का। मोहम्मद साहब का जन्म जो है कि मक्का में हुआ था। मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? देखिए यहाँ दिया है पंजाब, सिंध, गुजरात या फिर उत्तर प्रदेश। तो मोहनजोदड़ो पाकिस्तान के सिंध प्रांत में स्थित है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दो, सिंध। नेक्स्ट प्रश्न है, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश किस आयु में सेवानिवृत्त होते हैं? तो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की रिटायरमेंट एज क्या होती है? यहाँ पर दिया है साठ वर्ष, बासठ वर्ष, चौंसठ वर्ष या फिर पैंसठ वर्ष। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, पैंसठ वर्ष होती है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु पैंसठ वर्ष होती है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर तेईस है, दक्षिणी ध्रुव की खोज किसने की थी? तो इसका आंसर देखिए, इसमें इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, एमंडसन। दक्षिण ध्रुव की खोज एमंडसन के द्वारा किया गया था। उत्तरी ध्रुव में भारत के अनुसंधान केंद्र का नाम बताइए। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, हिमाद्री। हिमाद्री जो है कि उत्तरी ध्रुव में भारत का अनुसंधान केंद्र है। गौतम बुद्ध की मृत्यु कहाँ हुई थी? यहाँ पर ऑप्शन दिया है लुम्बिनी, कुशीनगर, श्रावस्ती या फिर बोध गया। तो गौतम बुद्ध की मृत्यु कुशीनगर में हुई थी। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, कुशीनगर। नेक्स्ट प्रश्न देखिए यहाँ पर, मौर्य वंश का अंतिम राजा कौन था? यहाँ दिया है ऑप्शन बृहद्रथ, कुणाल, संपदी या संप्रति या फिर शालिशुक। इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर एक, बृहद्रथ। मौर्य वंश का अंतिम राजा जो है कि बृहद्रथ था।
यहाँ पर देखिए इस प्रश्न का आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में करना है। तिरुपति मंदिर अवस्थित है, तो तिरुपति मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन दिया है आंध्र प्रदेश में, दूसरा ऑप्शन है कर्नाटक में, तीसरा है तमिलनाडु में और चौथा है केरल में। तो इस प्रश्न का आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में करना है। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।